सेकिंड बीत रहें और पुरे देश की धनकड़ें बढ़ती जा रहें चंद्रियान त्रीगर काम्याब होता है जैसा कि बारत के 140 करोड़ों को उमीद है तो इमानव सब्वैता के लिए एक नया अमील का पत्थर साबित होगा बारत चांद के दक्षनी हिस्से तक समझी लगबग पहुंच चुका है लेकिन दुनिया के दूसरे देश जैसे अमेरिका, चीन और जापान भी चांद के उस हिस्से पर कदम रखने के लिए बेताप बारत के चंद्रियान मिशन ने लूनर एक्स्प्रोवेशन के लिए कैसी उमीदे जगाई हैं इस एक्स्प्रूजव रिपॉर्ट के जरी देखने हैं इस तो वान जीरो इसरो की ये इतला की चंद्रियान तीन अपने तैय मिशन पर है उसी तरह सुकून दे रहा है जिस सरा इंटरनेट यूग से पहले की चिठी की पहली लाइन सुकून देती थी जिसमें लिखा होता था मिरा हाल चाल ठीक है चंद्रियान तीन की भेजी नई-नई तस्वीर उमीद्धी जगा रही है इस चांद के दक्षन हिस्से पर सफलता से पहुँचने वाला पहला देश भारत ही बनेगा चांद के दक्षन हिस्से पर भारत से सिर्फ एक या दो दिन पहले पहुचने की रेस लगा रहा हा रूस का लूना पच्चीस मिशन फेल हुआ है इसी के साथ भारत का चंद्रियान तीन चांद पर ग्यान और विज्ञान की उस संभावना को सबसे पहले खोजने आगे बढ़ चला है जिसकी आस रूस के अलावा अमेरिका, चीन, जापान जैसे ताकत्वर और अमीर देशों को थी आज चांद का दक्षन हिस्सा दुनिया के कौतुहल की वज़े बना है चांद को लेकर एक्रेस छे दशक पहले भी हुई थी तब अमेरिका और रूस सिर्फ चांद पर पहुँच जाना चाहते थे और जीवन की संभावना को खोच निकालना चाहते थे लेकिन तब के लूनर मिशन से मिली जानकारियां दुनिया के दिल्चस्पी नहीं जगा पाई और फिर दुनिया के चांद मिशन तब तक ठंडे बस्ते में चले गए जब तक 2009 में इस्रो और नासा ने नहीं बताया कि चांद के दक्षन हिस्से पर अर्वो वर्षों से जमे हुए पानी की संभावना है 2019 में चांद के दक्षन हिस्से पर लैंडिंग की भारत की कोशिश काम्याब नहीं हो सकी थी लेकिन भारत ने ना होसला खोया ना भारत के सब्र ने जवाद दिया ना भारत के 140 करोड लोगों के संकल्प ने लूनर मिशन से कदम पीछे खिचने दिये नतीजा है धीरे धीरे लक्षे पर पहुँचता हुआ भारत का चंद्रयान तीन मिशन देखिए जब कल सौफ्ट लैंडिंग हो जाएगी जो कि मुझे पूरा विश्वास है कि होगी हम दुनिया के उन चार देशों में से एक हो जाएगे जिनों ने मून पर सौफ्ट लैंडिंग किये इतने सारे देशों में सिर्फ चारी देश हैं जो ये कर पाएंगे जब हम कल लैंड हो जाएगे चंद्रयान तीन चांद के दक्षन हिस्से की खोज में अपने पीछे किस तरह के इतिहास को छोड़ जाएगा इसकी आहट मिलने लगी है उदर अमेरिका की तैयारी भी कम नहीं अमेरिका दोहजार पच्चिस तक चांद के दक्षन हिस्से पर एस्ट्रोनौट भेजने वाला है ये चांद पर किसी देश का पहला मानव मिशन होगा अमेरिका दोहजार पच्चेस में चांद पर मानव मिशन भेजने के पहले अगले साल ही आटमिस टू मिशन भेजेगा जोकि चांद की सतय से वापस लोटने का मिशन होगा चीन भी चांद के दक्षिन हिस्से पर 2030 तक मानव या मानव रहित मिशन भेजने की तैयारी में है किता एल ちा हैं इसले पार ज local के लो क्या दोचा क刃द साइा और या जो या रादिव परターव, सैंभज के बढे पार भी ओकर पर जोड़ेवाद को बार अ entropy ऑलाईंग की सूग जा सिफरा फिर लो चांद के दक्षन हिस्से पर जिस तरह के जमे हुए पानी जैसी संभावनाएं हैं, अगर वो चंद्रियान तीन और दुनिया के फ्यूचर मून मिशन्स के जरिये इंसान की पहुँच में आ जाता है, तो चांद को सौर मंडल का नया रियल एस्टेट बनने की संभावना से इ एक फ्रेमवर्ग बनाया है, ये आटमिस अकॉर्ड कहलाता है, इसमें चांद की सतह पर किस तरह के बरताव करने हैं, उन नियमों का जिक्र है, इस समझोते में अभी 30 देश जुड़े हैं, इस समझोते के तहट जो देश वैक्यानिक भूच करेगा, उसे दुनिया के सामने रखा जाएगा, इसके लवाद चांद की सतह पर सुरक्षित जोन बनाये जाएंगे, जहां हर एक देश बिना दखल के काम करेंगे, एक तरह से समझे कि चांद पर लेशन स्टेट बनाने की दिशा में कदम आगे बढ़ चले हैं, भारत भी आटमिस अकॉर्ड को मानने वाल देश है, भारत ने इसी साल जून में इस पर दस सकत किये हैं, लेकिन अभी रूस और चीन इस समझोते से दूर हैं, अगर चांद के दक्षने हिस्से पर सफलता पूरवक इंसानी कबजा होता है, तो रूस और चीन का रुख क्या होगा, ये अभी नहीं पता, फिलाल तो च पार्च 10 नाम का नया रॉकेट केरियर विक्सित किया जा रहा है, भारत, कल्चीन, अमेरिका, रूस, जापान और इसराइल जैसे तमाम देशों को, चांद के दक्षने हिस्से की वो खुश्खबरी सुना सकता है, जिससे इन देशों की चांद यात्रा शायद पहले से ज्य तो सवाल ये भी है कि पुरी दुनिया में चांद के साउथ पूल पर पहुंसेंगे, अचानक होड क्यों लग जाती है, रूस जिसने 40 साल पहले मून मिशन किया, उसके बाद 40 साल तक एकदम शांत रहा, अचानक चंद्रियान से पहले अपने लूना 25 को भेजना क्यों चात अमेरिका, चीन, हर जगा स्पेस रीसर्च में फिर मून फाइस क्यों खोजी जार, ये आपके जहन में भी सवाल होगा, कि आखिरकार चांद के साउथ पूल पर ऐसा क्या, वहां तो कोई खजाना तो है, वहां कोई ना कोई, जो दुनिया को अगर छोड़ दें, तो अंतरि फिर आन त्री पहुंच चुका है, इस रिपोर्ट में दिखा तुम है तो चांद का वो हिस्सा जहां तक कभी सूरज की रौश्णी आज तक नहीं पड़ी जहां टेंपरेचर माइनस 248 डिगरी तक होता है जहां के गड़े इतने गहरे हैं यारबो साल से अंधेरे में डूबे हैं इनके क्रेटर्स की जाच से प्रहमांड के ऐसे रहसे खुल सकते हैं जिनके बारे में किसी को पता नहीं था यही वज़े है कि अमेरिका से लेकर रूस और चीन से लेकर जापान सभी की नज़रे चांद के साउथ पोल पर टिकी हैं रूस का लूना 25 जिस मिशन में असफल रहा भारत का चंद्रयान 3 बस कुछ ही घंटों में उसे पूरा कर सकता है साउथ पोल पर जाने की होड में चीन, जापान, अमेरिका सब लगे हैं चीन ने कुछ साल पहले दक्षन ध्रूप से कुछ दूरी पर लैंडर उता रहा था इतना ही नहीं, अमेरिका तो अगले साल दक्षन ध्रूप पर अंतरिक शियात्रियों को भेजने की तैयारी भी कर रहा है आखिर ऐसा है क्या चांद के साउथ पोल में? इसके लिए अब आपको साउथ पोल की सैर पर लेकर चलते हैं समझने की कोशिश करते हैं कि साउथ पोल में आखिर ऐसा क्या है? जिससे दुनिया के साथ साथ चांद की तस्वीर भी बदल सकती है आखिर चांद का साउथ पोल कहां है? साउथ पोल चांद का सबसे दक्षन हिस्सा है प्रित्वी पर जिस तरह से दो पोल से नौर्थ और साउथ पोल जिसे आर्क्टिक और अंटाक्टिक भी कहा जाता है उसी तरह से चांद के सबसे दक्षने हिस्से को South Pole और सबसे उत्तरे हिस्से को North Pole कहा जाता है जिस South Pole के पास चंद्रयान तीम की लैंडिंग होनी है वो चांद का सबसे थंडा इलाका माना जाता है इतना ठंडा की यहां नियूनतमता अपमान माइनस 248 डिगरी तक जा सकता है पर ऐसा क्यों? इस सवाल का जवाब भी आपको बहुत आसान भाशा में देते हैं मान लिजे सूर्य एक टॉर्च लाइट है जिससे रोश्णी निकलती है सूर्य की रोश्णी चांद के बीच के इलाके में ज़ादा पढ़ती है चांद के दोनों पोल्स को कम रोश्णी मिलती है चांद का जो हिस्सा सूरज की तरफ होता है वहाँ 14 दिन होते है और पिछले भाग में 14 राते होती है लेकिन चांद के पोल्स पर लगातार सूरज की रोश्णी पढ़ती रहती है यह रोश्णी कम होती है लेकिन यहां लगातार सूरज की किरने पहुँचती है पर यहां यह जानना भी जरूरी है कि चांद की सत्य सपाट नहीं है यू बढ़ खाबड है यहां के कुछ गड़े तो कई किलोमेटर गहरे हैं इन गड़ों को चांद का क्रेटर कहा जाता है क्रेटर के उचाई वाले गोलाकार हिस्से को क्रेटर रेम्स कहा जाता है साउथ पोल में इन क्रेटर रेम्स पर ही सूरज की किरने पड़ती है वैज्यानिकों के माने तो इन विशाल दैत्याकार गड़ों की गहराई वाले इलाकों में आज तक कभी भी सूरज की रोश्टी नहीं पहुँच सकी यही वज़ा है कि यहां बर्फ की शकल में बड़ी मात्रा में पानी के होने की संभाव ना है वैज्यानिकों की माने तो यह बर्फ दरसल अंतरिक्ष का सोना है इसके जरीये चांद में जीवन की खोज की जा सकती है इसका इस्तमाल पीने के पानी के लिए किया जा सकता है साथ ही सास लेने के लिए जरूरी ऑक्सीजन और रॉकेट फ्यूल के लिए इसे हाइड्रोजन में बाठा जा सकता है कुछ लोगों का मानना है कि इस इंधन का प्रयोग ना सिर्फ पारम पर एक अंतरिक्ष यान के लिए किया जाएगा बलकि उन हजारों उपग्रों के लिए भी किया जा सकता है जिने अलग अलग मकसद के लिए अंतरिक्ष में भेजा जाता है चांद के साउथ पूल में मौझूद कीमती संसाधन पानी है जियलोजिकल और माइनिंग फर्म वाट्स ग्रिफिस की माने तो अगले 30 साल में सिर्फ चांद पर मिलने वाला पानी ही 206 बिलेंड डॉलर की इंडस्ट्री बन सकता है ऐसा भी अंदाजा है कि यहां जमा पानी हजारों साल पुराना हो सकता है इससे सौर मंडल के बारे में काफी एहम जानकारिया हासिल करने में मदद मिल सकेगी अगर साउथ पूल में पानी या पर्प मिल जाते हैं तो इससे हमें ये समझने में मदद मिलेगी कि पानी और दूसरे पदार्थ सौर मंडल में कैसे घूम रहे हैं। उदाहरण के लिए पृत्वी के धुरुवियक शित्रों से मिली बर्फ से पता चलता है कि हमारे ग्रह की जलवायू और वातावरन हजारों साल में किस तरह से विक्सित हुआ। अगर पानी और वर्फ मिल जाती है तो उसका इस्तमाल पीने के लिए उपकरणों को ठंडा करने, रॉकेट ट्यूल बनाने और शोध कार्रे में किया जा सकेगा। साउथ पोल में मौजूद गड़े बहुत ठंडे हैं। नासा के मुदाबिक इस्तान पर हाइड्रोजन वर्फ और बाकी वाश्प्षील पदार्तों को ऐसा जीवाश्पर रिकॉर्ड है जिनका सौरमंडल के शुरू होने से जुड़ाव है। बहुत ठंड और तापमान के चलते चान के इस इलाके में सालों से कोई बदलाब नहीं हुआ। ये वो स्थान है जिससे पता चल सकता है कि जीवन के शुरूआत कैसे हुई होगी। बीते कई साल से दुनिया के अलग-अलग देशों ने मिशन के जरिये चंद्रमा के दक्षन इध्रुव के बारे में जानने की कोशिश की है। तेकिन अभी तक किसी भी देश के यान की सौफ लेंडिंग यहां नहीं हो पाई। कुछ वैज्याने को कमानना है कि चंद्रमा के दक्षन इध्रुव के नीचे पूरे सौर मंडल में बने सबसे बड़े गड़े मौजूद हैं। और इनके नीचे कोई विशाल शीज छिपी हुई है। वहाँ पे हिलियम थ्री करके उर्जा का एक बहुत बड़ा स्त्रोत है। तो यह स्पेक्ट्रोमीटर है, यह इसके साथ में फोटोग्राफ है, कैमेराज लगे हुए हैं तो और यह इतना चेलेंजिंग रहेगा। चांद का साथ पोल वो हिस्सा है जिसे अंतरिक्ष का खजाना भी कहा जाता है। चांद पर मौझूद पहला खनिज है, रेयर अर्थ मेटल, जिसका चांद पर बहुत बड़ा भंडार है। इसकी मदद से एनर्जी पैदा करने वाले सुपर कंड़क्टर बनाय जा सकते हैं। सुपर कंड़क्टर बिजली पैदा करने से बिजली का नुकसान बिलकुल नहीं होता है। अभी बिजली पैदा करने से सप्लाई तक करीब 40% वेस्ट हो जाती है। इसके लवा रेयर अर्थ मेटल से न्यूक्लियर बैटरी और हाई टेंपरेचर बैटरी बनाई जा सकती है अभी प्रित्वी पर सबसे ज़्यादा रेयर अर्थ चीन में मिलता है इसलिए चीन की दादा गिरी चलती है चांद पर मौझूद दूसरा खनिज है टाइटेनियम इससे दुनिया का सबसे मजबूत लेकिन वजन में हलका मैटीरिल बनाया जा सकता है इससे हवाई जहाज और सबमरीन इंडस्ट्री में कांती आ सकती है इसके लावा टाइटेनियम से लंबी दूरी के रॉकेट बनाने में बहुत आसानी हो जाएगी तीसरा है हीलियम इसके क्यूजन रियक्टर में नुकलेर एनरजी बनाई जा सकती है यह सबसे क्लीन एनरजी है जैसे कोईले से एनरजी बनाने में बहुत प्रदूशन फैलता है, जबकि हीलियम से बिजली बनाने में प्रदूशन बहुत कम हो जाएगा वएग्यानिकों की जाच में ये भी पता चला कि चांद पर प्लैटिनम और पैलेडियम जैसे बेश कीमती मेटल्स भी मौझूद हैं प्लेटिनम कीमती जूल्री बनाने में काम आता है इसके लवा लेबराटरी उपकरनों और इलेक्ट्रोड्स में भी प्लेटिनम का इस्तमाल होता है एक ग्राम प्लेटिनम की कीमत लगभग 25 सो रुपे है चांद पर पैलेडियम धातु के होने के भी संकेत मिले हैं पैलेडियम का इस्तमाल वाहनों के एक्जास में कैटलेटिक कनवर्टर के रूप में होता है जिससे प्रदूशन को नियंतरित करने में मदद मिलती है चांद और धर्ती के इतिहास में समानता की वज़े से ऐसा माना जाता है कि दोनों की बनावट भी मिलती जुलती है जियो साइंटिस्ट को स्टडी में चंद्रमा की चट्टानों में सल्फर की मौझूद की उसकी गहराई में आयरन सल्फाइट की उपस्तिती का एहम संकेत मिला है भारत का मून मिशन अगर चांद के इन खजानों को खोजने में कामयाब होता है तो इससे थाबित हो जाएगा कि भारत बिना विदेशी सहयोग के हर मकाम हसिल करने में सक्षम है इस मिशन के तहट चांद के उस इलाके के बारे में जानने की कोशिशे की जाएंगी जो अब तक रहस्य है, चंद्रमा पर दक्षन ध्रोवे के ऐसा स्थान है, जो विज्ञान में रूची रखने मालों के लिए हमेशा से रहस्य रहा है दक्षन ध्रोव के सबसे नस्दीक अगर किसी देश ने अपना यान उतारा तो वो अमेरिका है 10 जनवरी 1968 पे, अमेरिका ने सर्वेयर 7 स्पेस्क्राफ्ट को साउथ पोल के पास उतारा था लेकिन ये जगे चंद्रियान 3 के लैंडिंग स्पॉट से काफी दूर है इसरों ने बताया कि दक्षन ध्रोव के नस्दीक स्थित मैंजनिस यू क्रेटर के पास चंद्रियान को उतारा जाएगा चंद्रियान 3 को कल शाम 6 बज कर 4 मिनिट पर चंद्रमा के दक्षन ध्रोव पर लैंड कराया जाएगा ये समय धर्ती पर शाम का होगा लेकिन चांद पर उस समय सूरज उगरहा होगा इसरों के चीफ ने बताया ये समय इसने चुना गया ताकि लैंडर को 14-15 दिन सूरज की रोशनी मिल सके इससे लैंडर के जरीए सारे साइन्टिफिक एक्सपेरिमेंट्स करने में आसानी होगी तस्वीरे भी साफ आ सकेगी इसरों ने विक्रम लैंडर और प्रग्यान रोवर को इस तरह डिजाइन किया है कि वो सूरज की रोशनी से ऊर जा लेकर चांद पर एक दिन बिता सके चंद्रमा का दक्षन द्रूप बेहत पत्रीला है इसलिए यहां सॉफ्ट लैंडिंग सबसे बड़ी चुनाती है यहां कई बड़े गड़े हैं सॉरमंडल में मौझूद बड़े गड़ों में से एक गड़ा साउथ पोल में ही है इसकी चौड़ाई धाई हजार किलोमेटर और गहराई तेरा किलोमेटर है यह चांद का वो हिस्सा है जहां पर पानी के साथी साथ धूप भी है मगर जितना यहां कहना आसान है उतनी ही लैंडिनिंग मुश्किल भी है चांद के इस हिस्से का सिर्फ 18 फीजनी भाग प्रित्वी से दिखता है बाकी के 82 फीजनी हिस्से की फोटो पहली बार सोवियत संग के लूना 3 ने 1969 में भेजी थी लेकिन 64 साल बार भारत नया इतिहास बनाने के लिए तैयार है इंडिया एक टाफ टार्गेट को अचीव करने वाला है चंद्रियान 2 से सबक लेते हुए इसरों ने इस बार ऐसी तैयारी की है जिसे पूरी दुनिया साक्षाद देखेगी आगे की एक्स्प्लोरेशन में सिर्फ चांद ही नहीं उससे आगे मार्ज या और प्लैनेट्स में जाने के लिए भी मून में जाना निश्य ही सबसे नजदी का प्लैनेट है वहां सक्सेस होना बहुत जरूरी है और ये एक हमारे देश की पूरी देश की प्राइड को आतम विश्वास दिलाता है कि हमारे साइंटिस्ट दुनिया में सब चैसे साइंटिस्ट्स में और रही बात दूसरी लूनर एकॉनमी की जैसे चांद में आगे future में जैसे कहते हैं कि colonization होगा, mining होगी और activities होगी वहाँ से इन activities का हिंदुस्तान भी leading हिस्सेदार होगा और उस हिस्सेदारी में मुझे पूरा विश्वास है कि इंडिया की private companies भी साथ में पार्ट लेंगी चंद्रयान 3 का भी वही मकसद है जो चंद्रयान 2 का था यनि चांद के दक्षन द्रोप पर soft landing करना और इसे पूरा करने में सिर्फ चंद घंटे बचे हैं जब भारत की मुठी में चांद होगा और इंडिया अंत्रेक्ष के क्षित्र में नया world leader बन कर उभरेगा इस पल का इंतजार 140 करोण भारतिय ही नहीं पूरी दुनिया कर रही है बिरो रिपोर्ट टाइमस ताउन और भरत